आज जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल naukari tak पे। आज हम दुखी मन से आए हैं, हम भी लगभग दस चैनल देखे हैं। सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे शिक्षा मंत्री पे, और आज हम ज़्यादा रिस्पेक्ट नहीं देंगे। आप इस वीडियो को पहले स्किप मत कीजिएगा, और कुछ अभ्यर्थी को ये वीडियो हो सकता है कान में चुभे, या हमारे जो जो भी भाई हैं बीटेट वाले भी, उनको खुशी महसूस हो। और दूसरे तरफ जो ctet और बीटेट उत्तीर्ण अभ्यर्थी हैं, जो सातवां चरण में भाग लेना चाहते हैं, जिसके कारण गर्दनी बाग में आंदोलन पर बैठे हुए हैं, वो न्यूज सुन के दुख तो होंगे, लेकिन दुख नहीं होना है। क्यों नहीं होना है आगे बोलेंगे। पहले आज हमें बहुत ज़्यादा शिक्षा मंत्री को रेलने का मन कर रहा है। मन तो करता है, पता नहीं क्यों, एक शिक्षक होने के नाते इतना नहीं बोलना चाहिए, नहीं तो कमेंट में भी बहुत गाली देने वाले मिलेंगे। एक शिक्षक होने के नाते उनको गाली तो दे नहीं सकते हैं, आप शब्द भी नहीं, सॉरी, आप शब्द भी नहीं बोल सकते हैं। लेकिन शिक्षा मंत्री जी, शिक्षा मंत्री जी बोलते हैं कि छठे के बाद सातवां आएगा। क्या बोले हैं, शायद आप लोग वीडियो देख ली, देख लिए होंगे, ध्यान से सुनिएगा। ये वीडियो कोई व्यूज बढ़ाने के लिए नहीं है, मन हो तो देखिए, न मन हो तो मत देखिए, लेकिन ये वीडियो आपको देखना जरूरी है। क्यों? क्योंकि आपके कारण आज हम शिक्षा मंत्री को इतना दबा दबा के बोलेंगे कि जीवन में वो कभी आप सबको या हमें या आने वाली पीढ़ी को कभी अशिक्षित न समझे। और आप लोग शिक्षित नहीं, बल्कि जितने भी सातवें चरण में बहाल होने वाले शिक्षक अभावी, वो सब प्रशिक्षित हैं, सब डीएलएड किए हुए हैं, बीएड किए हुए हैं। और ये बोलते हैं, आज एक पत्रकार को, न्यूज़ 18 के पत्रकार, उन्होंने एक प्रश्न पूछा, बहुत अच्छा प्रश्न पूछा, ये हम लोगों के लिए, यानी हमारे जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए। क्वेश्चन सुनिएगा। क्वेश्चन पूछा है किसने? मीडिया वालों ने, हमारे जो प्रिंट मीडिया के भाई हैं उन्होंने, जो माननीय आज नहीं बोलेंगे आज हम, ये कौन है, लॉलीपॉप, सॉरी लॉलीपॉप वाले बाबा कौन है, नाम भूल गए उसका, हम नाम लेना नहीं चाहते हैं, उसका नाम है vijay Chaudhary जी। वो बोलते हैं मीडिया को, मीडिया ने बोला सर छठा चरण तो खत्म हो गया, अब सातवां लाइए, आपने तो बोला था कि अगस्त, अगस्त के फर्स्ट वीक में देंगे, तो क्या हो गया? तो देखिए क्या जवाब मिलता है। ये अशिक्षित, अशिक्षित कौन? ये मंत्री साहब। मंत्री कौन? ये vijay Chaudhary जी। vijay Chaudhary जी, पहले मैं आपसे पूछता हूं, आप जो हमेशा बोलते हैं कि छठा के बाद ना सातवां आएगा, vijay Chaudhary जी मैं आपको बता दूं, गिनती हमें भी आती है, आपको भी आता है, शायद आपको नहीं आता है। और हमारे, और हमारे जो अभ्यर्थी हैं, जो बहाल होने वाले हैं, आप मंत्री रहे नहीं रहे, ये शिक्षक तो बनेंगे ही। ये मैं अपने चैनल के माध्यम से बोलता हूँ। आज आप हैं ना दो साल के लिए, दो या तीन साल के लिए हैं, सत्ता आपका भी पलटेगा। और दूसरी बात मैं आपको बता दूं मंत्री जी और माननीय जो हमारे नीतीश बाबू जी हैं, खासकर मैं भी एक इंजीनियर हूँ, इस आ, मैं बोलना चाहूँगा नीतीश बाबू मेरे आइडल हैं। <coughs> नीतीश जी को जब मैं देखता हूँ तो बहुत मोटिवेट होता हूँ। क्यों? लेकिन उनके पार्टी में कुछ चमचे हैं। कैसे चमचा? ये मंत्री जी कौन, क्या नाम है मंत्री जी का जी? कैमरामैन बताइए। vijay Chaudhary. वो पार्टी को नाश कर देगा। ये नीतीश बाबू की पार्टी, जिस पार्टी को नवयुवक ने खड़ा किया था, आज नीतीश के पार्टी को हो सकता है ये किसी पार्टी से मिला हो विजय बाबू, और ये नीतीश की पार्टी को ख़त्म करने वाला है। मैं खुली चुनौती देता हूँ, एक शिक्षक होने के नाते हो सकता है मैं चाणक्य बन जाऊँ, और आज चाणक्य बनना होगा। इनको घमंड आ गया है, घमंड नीतीश जी को नहीं है, नीतीश बाबू तो लगे हुए हैं, इनके जो चमचे हैं, जो शिक्षा मंत्री हैं vijay Chaudhary, हमको तो यहाँ तक शक लगता है कहीं इनका छठे चरण में कोई सेटिंग गेटिंग तो नहीं है। सेटिंग गेटिंग कहने का मतलब हो सकता है कि अब जो सातवां चरण बहाली होगा, आप तमाम अभ्यर्थी को पता है कि ऑनलाइन होगा, सेंट्रलाइज्ड होगा। पिछले वाले बहाली में कुछ पैसा तो नहीं मिला मंत्री जी को। ओ मंत्री साहब, हम आपको बोल रहे हैं, शिक्षा मंत्री जी, आपको खुली चुनौती देते हैं, गाली नहीं देते हैं आपको हम। आप अशिक्षित हैं। If you are talented then talk to me right now with me. किसी चैनल पे आपसे बात हम कर लेंगे, बुलाइए। मेरा नाम पृथ्वीराज भारती हुआ, my good name. लेकिन आप अशिक्षित हैं और अशिक्षित का प्रतीक है आप। आप छठे के बाद सातवां आएगा, सातवां आएगा, सात के बाद आठवां आएगा, क्या बोलना चाहते हैं आप? चुतिया है क्या कोई? कोई चुतिया नहीं है, आप चुतिया बना रहे हैं। और समय आएगा तो आपका सत्ता पलटेंगे, बिल्कुल पलटेंगे, तमाम अभ्यर्थी पलटेगा। लेकिन ये भी जान लीजिए किन्हीं का नाम, आप ये भी जान लीजिए शिक्षा मंत्री जी, किसी की जो सत्ता है बपौती नहीं है। आप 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 जो आज हैं कल नहीं रहिएगा आप। कुर्सी का खेला मेला बहुत खतरनाक होता है। आज हमको बहुत मन होता है बोले, और शिक्षा मंत्री को बहुत ज़्यादा रेलने का मन करता है, क्योंकि हम शिक्षित हैं, गर्व से बोलते हैं शिक्षित है। आप भी बोलिए, आप तो प्रशिक्षित है, जितने भी तमाम सातवां चरण में बहाल होने वाले state, ctet, BTET उत्तीर्ण अभ्यर्थी है, गर्व से बोलिए हम प्रशिक्षित हैं। अरे शिक्षक की तो वो जाति है, एक ही जाति है, वो शिक्षक है। आप तमाम अभ्यर्थी आज न कल शिक्षक बनेंगे। एक समय था किसी की सत्ता थी, सत्ता गई, अभी आई और इनकी भी फिर जाएगी और फिर किसी का आएगा। लेकिन शिक्षा मंत्री आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि आपको लगता है मेरे बाबूजी की बपौती है। मैं चैलेंज करता हूँ, खुली चुनौती देता हूँ, फिर से बोलता हूँ, आप बोलेंगे शिक्षक नहीं बनेंगे, हम तो बनिए गए। हो सकता है हम पे कलम भी चल जाए, फिर भी अफसोस नहीं है, हम रिजाइन मारते हैं ऐसे जॉब को। हमें अगर टैलेंटेड है, टैलेंट है तो पढ़ा लेंगे, रोजी रोटी हो जाएगा। आपका क्या होगा जो सत्ता भोगी है आप?
जनता है भाई, सब कुछ जानता है, और खासकर शिक्षक जो अभी बनने वाले हैं सातवें चरण में, वो चाणक्य की भूमिका निभाएंगे।
सरकार को बनाने वाले ही शिक्षक ही होते हैं। और
और कोई भी सरकार को शिक्षक ही निर्माण करता है किसी राष्ट्र का, सिंपल वे में आप ये समझ लीजिए। लेकिन शिक्षा मंत्री जी, मैं फिर से बोलता हूं, आप क्या हमें गिनती सिखाएंगे? हमें नहीं, इन तमाम बिहार के अभ्यर्थी हैं जो प्रदेश के हैं, अड़तीसों जिला के हैं, जो स्टेट में भाग स्टेट पास किए हुए हैं, आप छठे चरण छठे चरण का आलाप लगाए हुए हैं। आपका तो सेटिंग है, मैं खुला चैलेंज बोलता हूँ, सेटिंग है, इसका मतलब हो सकता है आप सीट बेचे हो, चूंकि सातवां चरण में हम फिर बोल रहे हैं ऑनलाइन होगा, ये बात आप ही बोले हैं, तो ऑनलाइन में तो धांधली कम चलेगा। और हो सकता है कि चुनाव आने वाला है, आपका पैसा मिलने वाला होगा छठे चरण से, तो आप ऐसा नाइंसाफी मत कीजिए। और नीतीश बाबू जी, आपको हम विनम्र निवेदन करते हैं, आप इसको संज्ञान में लीजिए और इन तमाम अभ्यर्थी को जो भी स्टेट पास है, हम स्टेट का भी मुद्दा उठा रहे हैं जो नहीं बोलना चाहिए, और स्टेट वाले को भी बोलेंगे जो अभी गर्दनी बाग में सीटेट वाले आंदोलन में है, आप लोग उनका साथ दीजिए, क्योंकि एक हाथ आप बढ़ाइएगा तो आपके साथ भी दूसरा हाथ बढ़ाएगा। आप ये मत सोचे कि आप स्टेट पास है, आप सीटेट वाला का साथ दीजिए गर्दनी बाग में जाके। और तमाम अभ्यर्थी जितने भी बैठे हुए हैं गर्दनी बाग में, उनको कहेंगे इस वीडियो को खूब दबा के शेयर कीजिए, खूब। न्यूज़ 18, जिस न्यूज़ 18 पे शिक्षा मंत्री ये जवाब दिया है क्या कि सितंबर में आएगा, तो आपको मैं बता दूं, उसी चैनल को आप भी ट्वीट कीजिए कि शिक्षा मंत्री अशिक्षित है, ये मैं बोलता हूं। और क्या आप लोग को गिनती सिखाएंगे? शिक्षा मंत्री खुद अयोग्य है। और नीतीश बाबू, इसको संज्ञान में फिर से लीजिए, ध्यान दीजिए, और कुछ नहीं कहेंगे नहीं तो आपके पार्टी को ये नाश कर देंगे। ये मिले हुए किसी पार्टी में, पता नहीं, मुझे शक है। कभी-कभी हम लोगों का ये बात सुनना चाहिए, क्योंकि हम शिक्षक हैं और शिक्षक चाणक्य की भूमिका में होता है। तो आप मेरा भी बात सुनिए, मेरा कोई पार्टी नहीं है, कोई नेता नगरी नहीं है मेरा। हम झूठ आपसे, नीतीश बाबू मैं आपको भी टारगेट करता हूँ, क्योंकि आप एक इंजीनियर हैं, मैं भी इंजीनियर हूँ, तो आप इसको संज्ञान में लीजिए और तमाम अभ्यर्थी को रक्षाबंधन का गिफ्ट देते हुए कम से कम नोटिफिकेशन लाइए आप इसी अगस्त में, ये 10-15 दिन में। और लास्ट में क्या बोले, आप भी कुछ बोलना चाहेंगे? हमारे कैमरामैन स्टेट पास उत्तीर्ण अभ्यर्थी हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वो नहीं, वो नहीं आना चाहते हैं, होता है कभी कभी। आप बैठिए कैमरामैन। तो बहुत दुख होता है सर। और तमाम अभ्यर्थी को लास्ट में एक बात बोलना चाहेंगे, आप लोग न उतावला हो, घबराए नहीं, जगह नहीं छोड़ना है गर्दनी बाग को। यही गर्दनी बाग है जो आपको आंदोलन के माध्यम से, ये पवित्र स्थल है, जैसे गंगा नदी कहते हैं ना हमारे हिंदू धर्म में, पवित्र है, उसी प्रकार ये जगह गर्दनी बाग कितनों का भाग्य बदला है और आपका भी भाग्य बदलेगा और आप शिक्षक बनेंगे। और उधर शिक्षा मंत्री साहब की, अगर मैं उनको धमकी इसलिए नहीं देता हूँ, भगवान नहीं जाने, आपको लगता है आपकी सरकार शिक्षक नहीं बनाएगी, तो क्या आने वाली सरकार शिक्षक नहीं बनाएगी? वो बिल्कुल बनाएगी, क्योंकि ये आपकी हार होगी और नई सरकार जो आएगी इन तमाम अभ्यर्थी को शिक्षक बनने का मौका नहीं बल्कि उनका हक देंगे और तमाम अभ्यर्थी उन लोगों को वोट भी देंगे। क्यों नहीं देंगे सर? भीख मांगे हैं क्या कोई आपसे?
हक मांगे, हक हक। तो तमाम अभ्यर्थी आप लोग बैठे गए, घबराए नहीं। उन्होंने बोला सितंबर तक ना, मजाक में बोला होगा कि आप लोग उठ के भाग जाएं, भागना नहीं है, इनको जवाब देना है। भारी संख्या में आइए आप लोग और बैठे रहिए दबा के, अगस्त भी झेलेंगे। क्या हो गया, अनिश्चितकालीन आंदोलन है गर्दनी बाग में, आप लोग बैठे रहिए, ठीक है, उठना नहीं है। मैं आपको मोटिवेट भी कर रहा हूँ, हो सकता है आप चले जाएं, कुछ बहन है कि चली जाएगी, मत जाइए बहन और मेरे भाई, नहीं तो ये मौका नहीं मिलेगा आने वाला। अगर अब नहीं आया, मैं चैलेंज बोलता हूँ, अब सितंबर में भी नहीं आएगा। किसी ज़माना में बोलते थे जनवरी में आएगा बहाली, फिर मार्च में आएगा, फिर अप्रैल में, फिर जून में, फिर जुलाई में। क्या खत, एक मिनट खत्म तो नहीं हुआ ना वीडियो, क्या मतलब है? अब बोलते हैं अगस्त नहीं सितंबर नहीं आएगा मेरे भाइयों बहनों, हम लास्ट बार बोल रहे हैं, कुछ नहीं आएगा, सब राजनीति है। उन्नीस लाख नौकरी देंगे, आप कुछ अभ्यर्थी बोल देंगे सर नेता नगरी, नेता नहीं बन रहा है, सही बोल रहा है, हम भी बेवकूफ़ तो नहीं है, हम भी वोट देते हैं, हम भी लोकतंत्र में हैं, ये मेरा मौलिक अधिकार है, आपका भी अधिकार है, मत वोट देना ऐसी सरकार को, नहीं देना। लेकिन शिक्षक तो आप बनेंगे, ये मैं जुबान देता हूँ और अपने तरफ से अपनी पुण्य का आपको आशीर्वाद भी देता हूँ एक शिक्षक के नाते। सब तमाम अभ्यर्थी शिक्षक बनेंगे, आज नहीं तो कल बनेंगे, लेकिन ऐसी निकम्मी सरकार को गिराने का काम कीजिए आप। किसी पार्टी पॉलिटिक्स का नाम नहीं लेंगे हम, लेकिन सत्ता से उखाड़ फेंकिए इसको। और हम सोचेंगे कि आप हमें नहीं, आप भी चाणक्य बनने बनने वाले हैं। तो आप तमाम अभ्यर्थी घबराएं नहीं, इस वीडियो को दबा के शेयर कीजिए। ज़्यादा हम नहीं बोलना चाहेंगे, आप लोग अगर ज़्यादा हो गए हो तो माफ़ी चाहेंगे, कुछ ज़्यादा आज बोल गए, आज पता नहीं बहुत दुख है। अब हम वीडियो भी बनाना पसंद नहीं करते हैं, क्या दिखाएंगे गर्दनी बाग से हम, लेकिन फिर भी कल आएंगे, ठीक है। और एक स्टेट अभ्यर्थी है, उनसे मिलवाते हैं आपको, जो हमारे साथ बैठे हुए हैं, उनसे कुछ रूबरू होते हैं, मतलब उनके दुख सुख को जानते हैं। क्या नाम हुआ सर आपका
मेरा सुजीत कुमार नाम हुआ और मैं दर, मैं दरभंगा जिला के वासी हूँ।
और कहाँ से आए आप? एक मिनट बताइए, ये भी है जो आप सीटेट वाले को मेरे साथ ही आए हैं साथ देने के लिए, पता नहीं इतना इनको जोश आ गया, ये स्टेट उत्तीर्ण अभ्यर्थी है। खैर इनकी समस्या को जानते हैं,
मैं सबसे पहले विजय vijay Chaudhary जी से, मंत्री जी से मैं यही कहना चाहता हूँ कि ये क्या गुल खिला रहे हैं, ये समझ में नहीं आ रहा है कि कभी कभी ये कहते हैं जनवरी, मार्च, अप्रैल, फरवरी, ये तरीका क्या है?
थोड़ा कस के बोलिए सर,
ये दूसरे को मूर्ख क्यों बनाते हैं? ये जानते नहीं हैं कि जनता नहीं उसे उनको ले गया है अपने सीटों पे, तो उस जनता को इतना मतलब बरगलाने का काम क्यों करते हैं? ऐसा काम नहीं मत कीजिए मंत्री जी, मैं आपसे अनुरोध विनोद करता हूँ। और ये ये मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप आपने अपने
बोलिए बोलिए, अच्छा बोल रहे हैं।
स्वचालित रूप स्वचालित रूप से माध्यम से सातवां सातवां चरण का नोटिफिकेशन निकालने का आश्वासन दें और जल्द से जल्द सातवां चरण नोटिफिकेशन लाने का कोशिश करें। और सबसे पहली बात ये भी मैं कहना चाह रहा हूँ कि ये ये मत देखिए कि मेरे पार्टी मेरे पार्टी मेरे पार्टी, ये पार्टी किसी का पार्टी नहीं होता है। आप जिस आप जनता को जो जिस जो पार्टी जनता को खुश करेगी, एक वन मिनट, जो पार्टी जनता को खुश करेगी वही पार्टी उसको ना वही जन, वही जन, जनता को सपोर्ट करेगा।
एक बात और, जी जी, और आपको आपको जनता ने ही इस कुर्सी पे बैठाया है, आप इतना भी समझ लीजिए, आप हमारे वोट से बैठे हुए वहाँ। तो इनका कहने का यही मतलब है कि आप जनता को भी
आप और नहीं, आप ये भी चाह, आप समझते हैं कि हम जदयू हैं, बीजेपी वाले हैं, ये कॉम्बिनेशन जो किए हुए हैं वे बहुत गलती किए हुए हैं। गलती ये है कॉम्बिनेशन कि आप कहते हैं कि हम जदयू होके बीजेपी वाले को मूर्ख बनाते हैं, बीजेपी वाला मिल के कहता है कि हम जदयू को मूर्ख बनाते हैं। आप ये, आप दोनों में क्या गोल मटोल हो रहा है, चल रहा है, ये नहीं समझ में आ रहा है। आप दोनों मिल के जनता को बरगलाते हैं, ये तो सही नहीं होता है।
बस अब बस
आप इस कंडीशन, एक एक मिनट, एक मिनट बोला जाए, ये इस कंडीशन में आप ये नहीं कहिए कि हम जनता को बरगला रहे हैं, आप अपने आप को बरगला रहे हैं, क्योंकि आपकी सत्ता अब नहीं रहेगी।
जी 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 बोलिए सर।
ये कंफर्म है कि आपकी सरकार इस बार चली जाएगी, पक्का एकदम डेफिनेट है। कोई भी जनता आपको सपोर्ट नहीं कर रही है। हम पूरे गांव देहात मोहल्ला हर जगह चर्चित जाते हैं, सुनते हैं, कहते हैं तो कहते हैं ये क्या है, मंत्री है कि क्या है, कुछ इसको कुछ बोलना ही नहीं आता है, जो मन होता है सो बोल देता है। ऐसी इस तरह की भावनाओं लोगों में आ गई है। इसलिए मैं अनुरोध करता हूँ कि आपने सही से नोटिफिकेशन को जारी करें और जल्द से जल्द जारी करें, ताकि जनता में और इस तमाम सीटेड स्टेट अभ्यर्थी जितने भी हैं उन सभी को एक सुचारू रूप से जो मंतव्य है उनको
एक से मतलब इनका सिंपल शब्द में कहने का मतलब है, यही बहुत दुख है कि एक शिक्षक है जो भी उत्तीर्ण अभ्यर्थी है वो पढ़ाना चाहते हैं, उनकी टैलेंट मारी जा रही है घर पे, कोई छोला बेच रहा है, कोई क्या, बहुत सारी बात है सर। हम लास्ट में बोलेंगे, नीतीश जी का अगर सत्ता जाता है, शिक्षा मंत्री जी विजय जी, इसका जिम्मेवार आप होंगे। देखिएगा एक समय ऐसा आएगा अनंत बाबू की तरह आपकी हालत हो जाएगी, क्योंकि नीतीश जी आपको भी नहीं छोड़ेंगे। इंजीनियर साहब है नीतीश जी, और नीतीश जी आप संज्ञान में लीजिए इस चीज़ को, ये आपकी सत्ता को कौन, ये शिक्षा मंत्री साहब जो हैं ये गिरा देंगे। तो आप ऐसे जो विधायक जी हैं इनको सत्ता से बाहर कीजिए, ये कहीं ना कहीं मिले हुए हैं और साठ गांठ है इनका किसी पार्टी से, मैं शक की निगाह से देखता हूँ।
नहीं, मैं मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर आप सरकार चला रहे हैं तो सरकार चलाने में आपकी कोई गलती नहीं है, अगर सही सुचारू रूप से चलाएं तो।
जी
अगर मान लीजिए आप आप चाह रहे हैं कि हम बीजेपी वाले को बदनाम करें, आप बीजेपी बीजेपी वाले चाह रहे हैं कि हम आपको बदनाम करें, तो ये दोनों आप आपस में तालमेल को थोड़ा बरकरार रख, बरकरार रखिए और दोनों ही सुचारू रूप से सामंजस्य बन के, सामंजस्य बना के एक सही सरकार का निर्माण कीजिए ताकि सही ढंग से सरकार चले।
जी जी।
और ये नहीं कि बीजेपी वाले कहते हैं कि हमने ये किया वो किया, आप भी नहीं कुछ किए हैं, आप भी नहीं कुछ किए हैं, ये हम ये कुछ भी नहीं किए हैं। सर जनता, पूरी जनता आपसे नाखुश है।
पूरी जनता आपसे नाखुश है। मगर ये मैं कहना चाह रहा हूँ कि आप सही से इस जितने भी बिहारवासी के बिहारवासी जनता हैं, प्रदेश प्रदेश के मेरे जनते हैं, सभी को अधिक से अधिक
ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
मंतव्य देने का मंतव्य को सुचारू रूप से चालू करें।
हाँ, अब यही बोलेंगे, चूँकि होता है, ये पहली बार कैमरा पे आए, बहुत अच्छा है, और ये पढ़ाते भी हैं, हाई स्कूल में पढ़ाते हैं प्राइवेट टीचर के माध्यम से। खैर एनीवे, अंत में यही बोलेंगे, तमाम अभ्यर्थी आप लोग जहाँ हैं, आप लोग गर्दनी बाग आइए, जो नहीं आए हैं और जो हैं पहले से, वो अपने आप को अकेला ना समझे। ये पृथ्वी सर आपके साथ है, आपकी आवाज़ को हम ऊपर पहुंचाएंगे, आप लोग बस धरना स्थल पर बैठे रहिए। ये तो होगी, आप लोग पार्टी पॉलिटिक्स में ना जाएं, हमें जाना भी नहीं है, हम गुस्सा में बोले हैं, ठीक है, क्योंकि हम भी इस प्रदेश का, पहले भारत का नागरिक है, फिर इस बिहार प्रदेश का नागरिक है, और मैंने भी वोट दिया है, किनको दिया ये तो नहीं बोलेंगे, ये तो मेरा मौलिक अधिकार है, आपका भी है, लेकिन
नहीं दिए हैं तभी तो सरकार बनी है, दिए तो तभी तो सरकार, दिए तो सभी तो सरकार बनी है, ऐसी बात नहीं है।
हाँ बिल्कुल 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 सही बात है, तो बिल्कुल, तो आप शिक्षा मंत्री जी, आप किसी को बेवकूफ़ ना समझे, आप अपने आप को आला कमान न समझे कि हमसे ऊपर कोई नहीं है।
मगर ये है,
सत्ता तो आती जाती रहती है भाई, ये जनता है, पलटेगा आपको भी। खैर एनीवे, ज़्यादा समझा नहीं सकते हैं, बुद्धिजीवी होंगे आप, हम लोग तो ना समझ है, यही है ना, छठे के बाद सातवां जैसे लगता है पता ही नहीं है, और तमाम अभ्यर्थी को तो और पता नहीं है। क्या क्या शिक्षा मंत्री जी, सिंपल शब्द में बोलिए जी।
और उसमें उसमें भी कह रहे थे कि मैंने, उसमें भी कह रहे थे कि मैंने मतलब लाखों टीचर का बहाली कर, अभी लाख पूरा ही नहीं कहते हैं लाखों टीचर का बहाली कर।
तो लाखों टीचर
ये ये काउंटिंग कौन सा काउंटिंग सीखे हुए मंत्री जी?
लगता है मंत्री जी को नहीं आ रहा है, वो इंग्लिश में पढ़े हुए लाख।
हमको लगता तो वही है, इसीलिए ऐसा मंतव्य।
ठीक है मंत्री जी, लाख सभी को आता है, एक लाख में कितना सुनना होता बता दे। तो आप गुल न, आप काउंट कीजिए, आप कीजिए, और हम चाहेंगे शिक्षा मंत्री जी आप सुनते हैं इस वीडियो को, दावा ठोकते हमको बुलाइए वार्ता के लिए।
आप काउंट कीजिए, काउंट कीजिए। और 19 लाख और, और, और 19 लाख जो बहाली की घोषणा की है उस पर
कुछ नहीं है, कुछ उन्नीस लाख, क्या उन्नीस लाख, क्या उन्नीस लाख भाई, रोजगार दे देंगे, ये दे देंगे, सब नाटक है भाई। हम बीजेपी वाले को ही बोलते हैं आज सर, छोड़िए, दिक्कत है, जय मोदी, हम माफ़ी चाहेंगे, उतना नहीं बोलेंगे, आप लोग भी गलत समझेंगे। आप सिंपल शब्द में बोलेंगे, इस वीडियो को शिक्षा मंत्री जी के पास पहुंचाइए, और खासकर न्यूज़ 18 के माध्यम से जिस चैनल पे आके उन्होंने उल्टा सीधा बोला है। और शिक्षा मंत्री जी ज़्यादा पता है आपको कोई सुनना ही नहीं चाहता है, पता नहीं क्यों, सुनते मात्र गुस्सा आता है, क्यों सर? बहुत गुस्सा आता है ना?
बिल्कुल बिल्कुल हम ही नहीं, ये पूरे प्रदेश के लोग कहते हैं, पूरे प्रदेश के लोग कहते हैं, जनता कहते हैं, स्टेट स्टेट और सीटेट भी उत्तीर्ण अभ्यर्थी तो कहते ही हैं, मगर जो पब्लिक अब समझ रहे हैं, बुझ रहे हैं, वो भी बोलने लगे हैं कि क्या क्या बोलता है कुछ समझ में नहीं आता।
और सीटेड उत्तीर्ण अभ्यर्थी, हाँ जी बिल्कुल, अब आपको सुनना नहीं चाहता, आप क्या बहुत घुमाते हैं सर, ये शॉर्ट्स वीडियो है, अब यूट्यूब पे शॉर्ट्स चलता है, शॉर्ट्स वीडियो, और नहीं जाने हैं तो बता दे, S H O R T S shorts बोलते हैं, पीछे हैशटैग लगा होता है, तो जितना आप घुमाते हैं ना, क्या बोलते हैं, समीक्षात्मक बैठक किए हैं, छठा खत्म होगी तभी ना सातवां आएगी, तो इतना घुमाइए नहीं, मजबूरी में हम भी आपकी भाषा सुन रहे हैं, ठीक है, लेकिन समय आने दीजिए।
नहीं, जितने भी जनता जनता नाखुश है, पूरे जनता ना।
ठीक है, जनता नाखुश है, नीतीश बाबू से नहीं है, इनके जो पीछे पीछे जो विधायक सब है उनके चमचे से। खैर एनीवे, आप तमाम अभ्यर्थी खुश रहें, जहाँ भी गए मुस्कुराते रहें, अपनी हिम्मत को डाउन नहीं करें, पृथ्वी सर साथ है। और तमाम जी आ, कुछ अभ्यर्थी का नाम लेना चाहेंगे जो है, जैसे मीकू पाल जी हैं, बहुत अच्छा बोले हैं, और खासकर एन के सोनी जी हैं, सभी लगे हुए हैं, अच्छा बोलते हैं। आज हम भी गुस्सा में बोले हैं, तो आप तमाम अभ्यर्थी कुछ ज़्यादा बोल गए हो तो आप सबसे माफ़ी चाहते हैं, लेकिन आपके लिए बोले हैं, तो इसीलिए हो सके तो इस वीडियो को शेयर कीजिए। आप यही बस कहेंगे, इस वीडियो को पहुंचाइए। जय हिंद, जय भारत।